Hello guys, welcome to GF family. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे SLK versus Jamaica के बीच में जो मैच होगा सीपीएल का फर्स्ट मैच, उसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल्स एनालिसिस करेंगे। प्लस आप लोगों के सामने हम लोग प्लेयर का जो स्टेट्स है वो सामने रखेंगे। प्लस जो हम लोग आप लोगों के सामने जैसे आईपीएल के आईपीएल के दौरान जैसे हम लोग प्रीव्यू ले, लेकर आते थे, ऐसे ही हम लोग ड्रीम इलेवन पे जाके भी डिस्कस करेंगे। तो इसीलिए आप लोग हमारा पूरा वीडियो को देखिएगा और हम लोग कंटिन्यू पूरा सीपीएल को कवर करने की कोशिश करेंगे। इसीलिए आप लोगों का साथ चाहिए, हमें सपोर्ट करिए, तभी हम लोग कंटिन्यू कर पाएंगे, ठीक है। तो गाइज पहले आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उस पर जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे जो भी अपडेट होगा प्लस पान पिक होगा मैं आपको टेलीग्राम पे ही शेयर करूंगा। इसीलिए टेलीग्राम का जो हमारा लिंक रहेगा वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लस फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल दूंगा, ठीक है। तो उसके जरिए आप, आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि जैसे आईपीएल में हम लोग पांच पिक शेयर कर देते हैं आप लोगों को, कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होगा टॉस के हिसाब से, वो सब आप लोगों को टेलीग्राम पे ही मिल जाएगा, ठीक है। तो गाइज अभी हम लोग जो स्टैट्स है प्लेयर का और जो ग्राउंड का जो रिकॉर्ड है वो हम लोग पहले देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग ड्रीम इलेवन पे जाकर प्रीव्यू करेंगे, ठीक है। आ, तो गाइस देखिए डैरेन सैमी की नेशनल क्रिकेट स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सेंट लूसिया का होम ग्राउंड है, एसएलके का एसएल का जो टीम है उसका होम ग्राउंड है। और यहाँ पर जो रिसेंट मैच हुआ था उसमें मतलब जो सीपीएल का मैच हुआ था उसका जो स्कोर कार्ड है आप देख सकते हैं। मैं सब यहाँ पर आप स्कोर कार्ड देख लीजिए, बाकी डायरेक्ट मैं समरी पे समरी पे जाऊँगा तो उस पर समझ में आ जाएगा हम लोगों को किस कहाँ मतलब फास्ट बॉलर को कितना विकेट मिला, स्पिनर को कितना विकेट मिला। तो समरी पे समरी पे आप देख सकते हैं जो पेसर्स को फर्स्ट इनिंग्स में 24 विकेट मिला और सेकंड इनिंग्स में 19 विकेट मिला, मतलब नाइनटीन विकेट मिला। और स्पिनर को आप देख सकते हैं फर्स्ट इनिंग्स में ज़्यादा विकेट मिला लेकिन सेकंड इनिंग्स में कम विकेट। तो आप इसको ये, ये मतलब ये जो ट्रेंड है उसको फॉलो करके अगर आप चलेंगे तो आपको पता चलेगा कि फास्ट इनिंग्स में ज़्यादा विकेट गिरा लेकिन सेकंड इनिंग्स में कम विकेट गिरा। तो इसीलिए क्या है से मतलब सेकंड इनिंग्स को जीतने का ज़्यादा चांस रहेगा। जैसे आपने आप देख सकते हैं जो भी मैच हुआ इनमें से इनमें से दो तीन मैच मतलब पाँच मैच में से आप तीन match first bat second bat ने जीता और दो मैच फास्ट बैट ने जीता। तो वो टीम का कौन सा टीम स्ट्रांग है, कौन सा टीम थोड़ा सा कमज़ोर है, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो गाइज ओवरऑल आप देख सकते हैं पेस, पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिला, स्पिनर को भी हाफ मिला, मतलब बहुत कम विकेट मिला। तो लेकिन आप मान के चलिएगा पेसर्स को ही ज़्यादा हेल्प मिलने का चांस रहेगा, ठीक है। तो हेड टू हेड परफॉर्मेंस आप देख लीजिए, जमाइका का ज़्यादा जामाइका जो टीम है वो ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग टीम है, बट अभी जो रिसेंट स्क्वाड है उसको हम देखेंगे, उसके बाद ही हम समझेंगे कि कौन सा टीम स्ट्रॉन्ग होगा और कौन सा टीम थोड़ा सा इस लूजर हो सकता है, ठीक है। तो गाइज आप देख सकते हैं जो है पिछला जो हेड टू हेड है उसमें मतलब ज़्यादा जमाइका आगे है, तो उसके हिसाब से आप अभी जमाइका को आप स्ट्रॉन्ग मान के चलते हैं। बट सेंट लूसिया जो मतलब इस जो वहाँ पर खेला जाएगा तो एस एल के का होम ग्राउंड है, तो उस पर थोड़ा सा ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा।
जॉनसन चार्ल्स, इसका रिसेंट फॉर्म बहुत घटी मतलब अच्छा नहीं है। बाकी इसका जो ग्राउंड का रिकॉर्ड है आप देख लीजिए, ग्राउंड का रिकॉर्ड, ग्राउंड का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। बाकी रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं, जैसे अभी रिसेंट इंडिया के साथ मैच खेला जा रहा था बट उसमें उतना खास परफॉर्म नहीं। तो आप देख सकते हैं एक एक प्लेयर का हम लोगों ने फर्स्ट बैट पे कौन सा अच्छा, अच्छा रन किया, सेकंड बैट पे कौन अच्छा रन किया, ये सब हमने लिख दिया। तो आपको ये थोड़ा सा देखना होगा या आप वीडियो को पॉज करके आप धीरे धीरे देख सकते हो, ठीक है। तो उसमें आपका काम है। अगर हम लोग पूरा का पूरा बोलने जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो हम लोग नहीं बोलेंगे, जस्ट आप लोगों को दिखाएंगे। बाकी मेन जो काम होगा हम लोगों का वो ड्रीम इलेवन पे होगा, ठीक है। और बाकी टेलीग्राम पे जो आप लोगों को हम पांच पिक शेयर करेंगे और कैप्टन वाइस कैप्टन भी शेयर करेंगे। डुप्लेसी का आप रिकॉर्ड देख सकते हो, बहुत बढ़िया डुप्लेसी का हेड टू हेड में वेन्यू पे रिकॉर्ड है, आप देख सकते हैं। और हेड टू हेड में भी देख सकते हैं आप उतना, देखिए दो चार तीन मैच में से चार मैच में दो मैच में चला और दो मैच में फ्लॉप गया। रिसेंट फॉर्म बहुत ही घटिया था इसका। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं एक मैच में भी इसका दस के ऊपर रन नहीं है, तो आप समझ ही सकते हो रिसेंट फॉर्म कितना घटिया है। तो इसीलिए आप मान के चलिए आप इसको ग्रैंड लीग में तो जरूर ड्रॉप करेंगे। ये सब बात मैं आपको ड्रीम इलेवन पे जाके बोलूँगा किस प्लेयर को कब लेना है नहीं लेना है, ठीक है। बाकी रिसेंट फॉर्म देखिए, आपको किसी भी प्लेयर को अगर आप पिक करना है तो आप रिसेंट फॉर्म को देखते ही पिक करिएगा तो आपके लिए बेहतर होगा और आप अच्छा खासा टीम बना पाएंगे, ठीक है। तो जो जो प्लेयर का रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहेगा उन सब प्लेयर को अगर आप अच्छे मतलब ज़्यादा वैल्यू देंगे तो आपके लिए आपका टीम भी क्रिएट करना बहुत ईजी हो जाएगा और आप टीम भी अच्छे से बना पाओगे और किसी भी प्लेयर को आप तब ड्रॉप करोगे। जैसे डुप्लेसी, डुप्लेसी बड़ा प्लेयर है, सब लोग लेके जाएगा, रिसेंट फॉर्म खराब है तो क्या है, जिस प्लेयर का फॉर्म खराब होता है चाहे वो कितना भी बड़ा प्लेयर हो ना, जैसे विराट कोहली का जब फॉर्म खराब था तो वो किसी भी प्लेयर टीम के साथ अगर खेलेगा ना उसमें आउट होने का बहुत, जैसे बैड लक चला जाएगा, रन आउट हो जाएगा वगैरह वगैरह, कुछ ना कुछ हो ही जाता है, ठीक है। तो उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो गाइस आप देख सकते हैं राजापक्सा अभी तो श्रीलंका का मैच चल रहा है। सेन विलियम का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। कॉलिन मुनरो बहुत बढ़िया फॉर्म में है, आप इसको तो अपने टीम में मस्ट पिक करिएगा करेगा। प्लस इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी रिसेंट फॉर्म आप इसको देख सकते हैं, हेड टू हेड वगैरह कुछ भी नहीं। डेस काटे ये टी टेन का प्लेयर है जो वेस्ट इंडीज में जो टी टेन मैच होता है ना, जो ड्रीम इलेवन वाले ऐड करते हैं वहाँ पर ये खेलता है। ये बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, बैट बॉल दोनों करते हैं, बट इसमें अभी इसमें अगर इसमें लाइनअप आएगा तो क्या इसका रोल रहेगा वो देखने का होगा। तो इसीलिए क्या है अभी फर्स्ट कुछ मैच में इसका रोल समझने में ही आपको टाइम लग जाएगा। बाकी के मिलिया से अच्छा बैटिंग कर लेते हैं, ये भी टी टेन का प्लेयर है, अगर लाइनअप में आएगा तो आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं। ये यंग प्लेयर है तो आपके लिए पंत पिक भी हो सकता है अगर लाइनअप में आएगा तो। सिकंदर राजा ये ऑलवेज अच्छा परफॉर्म करता है, चाहे बैट बॉल दोनों से अच्छा परफॉर्म करता है, तो आपके टीम रिसेंट फॉर्म भी आप देख सकते हैं। रन तो उतना खास नहीं है बट क्या है ये मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा परफॉर्म करके ही जाते हैं, ठीक है। जो अभी इन लोगों का जो रिसेंट टी टेन हो रहा था जिम्बाब्वे में, उसमें बहुत अच्छा खासा परफॉर्म करके आ रहा है। रोस्टन चेस, रोस्टन चेस का आप रिकॉर्ड देख सकते हैं, रिसेंट फॉर्म इसका उतना भी खास नहीं है बट ऐसा सीपीएल में अच्छा खासा परफॉर्म करके जाते हैं। आप इसका अगर head to head head to head देखेंगे प्लस जो वेन्यू का स्टार्ट देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कैसा परफॉर्म करके आ रहा है। बट रिसेंट आप हेड टू हेड भी बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, प्लस जो इसका वेन्यू रिकॉर्ड है उसमें भी अच्छा खासा परफॉर्म करके आ, मतलब उतना भी ख़राब नहीं है उतना भी अच्छा नहीं है वेन्यू पे, but head to head record अच्छा है। तो इसीलिए क्या है आप इसको जरूर आपके लिए पंत पिक भी हो सकता है ग्रैंड लीग में, इसको जरूर अपने टीम में ट्राई करिएगा, ठीक है।
बाकी आर प्रीमियस आप इसको ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हैं, अच्छा प्लेयर है, रिसेंट फॉर्म भी बहुत बढ़िया है। आप ग्रैंड लीग में इसको तो अगर आप ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं, अगर सोचिए लाइनअप में आए तो आप ग्रैंड लीग में एक में कैप्टन वाइस भी कर दीजिएगा। रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है, हेड टू हेड में भी देखिए एवरी मैच में इसका मोस्ट ऑफ द मैच में ही विकेट है, ठीक है। एक विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट करके विकेट है, ठीक है। तो आप इसलिए जरूर इसको first innings first bat second bat दोनों मतलब दोनों में ही इसका विकेट है, सेकंड बॉल फर्स्ट बॉल दोनों में ही विकेट है, ठीक है। तो उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। के पेरी ये स्पिन बॉलर है, अच्छा स्पिन बॉलर है, आप इसको जरूर अपने टीम में ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है, मतलब हेड टू हेड जो मैच खेला है उनमें हर एक मैच में इसका विकेट है, तो आप इसको जरूर अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। ग्राउंड पे थोड़ा सा उतना खास विकेट नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे हमने समरी देखा उसमें स्पिनर को उतना विकेट नहीं मिला। एम फॉर्ड ये अभी जो रिसेंट मैच हो रहा था ग्लोबल टी ट्वेंटी कनाडा में, उसमें ये अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बैटिंग भी अच्छा कर लेता है, प्लस आप रिसेंट फॉर्म इसको देख सकते हैं, एवरी मैच में इसका दो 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 करके विकेट है, प्लस एक मैच में भी चार विकेट भी, भी है, तो ये अच्छा फॉर्म में आ रहा है, तो अच्छा फॉर्म में है, ठीक है, तो इसको जरूर ट्राई करेगा। अल्जीरा जोसेफ अभी जो इंडिया का मैच चल रहा था उसमें बहुत अच्छा खासा परफॉर्म करके आ रहा है, तो आप इसको जरूर अपने टीम में ग्रैंड लीग में आ, मतलब मस्ट पिक होगा, प्लस स्मॉल लीग में भी आपके लिए मस्ट पिक होना चाहिए, ठीक है। पीटर हॉटगोलू आप रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, प्लस स्पिनर के लिए उतना खास हेल्पफुल नहीं है ग्राउंड पे, इसीलिए आप ग्रैंड लीग में ट्राई करेगा तो बेहतर हो सकता है, स्मॉल लीग में रिस्की हो जाएगा। सी सोले ये बहुत अच्छा प्लेयर है स्कॉटलैंड का, आप इसको जरूर अपने टीम में ट्राई करेगा। बहुत अच्छा बॉल कर रहा था अभी जो वर्ल्ड कप हो रहा था उसमें, सॉरी क्वालिफायर वर्ल्ड कप जो हो रहा था उसमें बहुत अच्छा खासा मतलब बॉलिंग कर रहा था, और ये जो बॉल करते हैं ना ऑन फिफ्टी ऑन फिफ्टी का आसपास बॉल करता है, तो आप इसको जरूर अपने टीम में ध्यान में रखिएगा। अगर खेलेगा तो आपके लिए पंच पिक होगा, ग्रैंड लीग में भी इसको कैप्टन वाइस भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। एम अलिस्टार को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, इसका रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा दिख रहा है, आप इसको जरूर ग्रैंड लीग में रोटेट करेगा। बाकी जे रॉयल रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया, आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं अगर खेलेगा तो। एम क्लार्क उसका भी रिकॉर्ड देख लीजिएगा। फिर हम अभी देखेंगे जमाइका का जो प्लेयर है उसका हम पूरा सब जो जो प्लेयर है सबका हम रिसेंट फॉर्म देखेंगे, plus head to head record भी देखेंगे। ये जंगू आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, अच्छा रिसेंट फॉर्म है, ग्रैंड लीग में आपके लिए पंपिक हो सकते हैं, सिलेक्शन कम होगा क्योंकि लोग सब चार्ल्स के पीछे जाएगा, लेकिन चार्ल्स का रिकॉर्ड उतना खास नहीं है। हेल्स का आप रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, हेल्स का भी जैसे मैंने पहले ही बोला था वीडियो बना के, हेल्स का रिकॉर्ड उतना खास नहीं है, बट कुछ मैच में जैसे पाँच मैच में जस्ट दो मैच में अच्छा परफॉर्म किया, अच्छा भी नहीं है, बट टी ट्वेंटी के हिसाब से टीम टीम में रह जाएगा, तो आप इसे ग्रैंड लीग में तो जरूर ड्रॉप करिएगा, बट स्मॉल लीग में सेफ ऑप्शन रहेगा। बंडन किंग का रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है, आप इसको जरूर अपने टीम में रखिएगा, और मोस्ट ऑफ द टाइम ये सी सी पी एल में क्या है रन करके ही जाता है मोस्ट ऑफ द मैच में। आप इसे जिसका हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड देख लीजिए, दोनों में ही है। वेन्यू रिकॉर्ड में उतना खास नहीं है, but head to head record तो बहुत बढ़िया है, ठीक है।
सामारा बुक ये थोड़ा सा क्या है टे, टेक्निकल बैट्समैन है, आप इसको ग्रैंड लीग में रोटेट ग्रैंड लीग में रोटेट करिएगा, स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्की होगा। जे ब्लैकवुड आप ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा और मे भी नहीं खेल सकते, अगर खेलेगा तो जरूर ट्राई करिए। एम मैकेंजी आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, रिसेंट फॉर्म इसका देख सकते हैं। अब हम इमाद वसीम ये आपके अभी तो बैट बॉल दोनों से बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो आप इसके लिए आपके टीम आपके टीम में plus small league grand league दोनों में तो मस्ट पिक होगा, प्लस कैप्टन वाइस कैप्टन भी लिए आपके लिए दावेदार रहेगा, चाहे फास्ट बॉल करे या सेकंड बॉल करे। बेन कटिंग उतना खास नहीं होगा। फेबियन या सी पी एल में देखिए आप हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देख सकते हैं, बैट बॉल दोनों से ये कंट्रीब्यूट करते हैं, आप इसको अपनी टीम में रखिएगा। लेकिन क्या है ना, स्पिनर को उतना हेल्प नहीं किया, बट क्या है ऑलराउंडर है, अगर एक दो बार बॉल करेगा उसमें एक विकेट ले गया और बीस आप इनसे दस पंद्रह रन तो आशा कर ही सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आप इसको ग्रैंड लीग में अपने टीम में जरूर रोटेट करिएगा, प्लस स्मॉल लीग में भी आपके लिए पंत पिक होगा, ठीक है। रमन रेफर ये अच्छा ऑलराउंडर है, आप इसको ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में आपके लिए ट्राई करेगा, प्लस आप ग्रैंड लीग में इसको एक दो टीम में जरूर कैप्टन, क्योंकि ये मोस्ट ऑफ द CPL में कुछ ना कुछ मैच, मतलब सोचो सीपीएल का जो मैच होगा उनमें से दो तीन मैच में ये कैप्टन वाइस कैप्टन होता है, और कब किस मैच में हो जाएगा वो किसी को मालूम नहीं। तो इसीलिए क्या है, आप हर एक मैच में इसको अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन करेगा तो आप किसी भी मैच में इसको आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। एस स्प्रिंगर आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई करेगा, रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है इसका, आप इसको ग्रैंड लीग में जरूर रोटेट करिएगा, ठीक है। एस टेलर आप ये यूएसए का प्लेयर है, आप ट्राई कर सकते हैं, मे भी उतना खास रोल नहीं रहेगा, आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद आमिर उतना खास रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, बट वेन्यू पे रिकॉर्ड बहुत बढ़िया, वेन्यू पे आप रिकॉर्ड देख सकते हैं, फास्ट बॉल सेकंड बॉल दोनों में ही बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है, इसीलिए आपकी टीम में मस्ट पिक होना चाहिए। कैमरन सॉरी क्रिस ग्रीन का रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, बट बंदा हेड टू हेड रिकॉर्ड में थोड़ा सा देखिए उतना भी अच्छा नहीं दिख रहा है, बट इसको ग्रैंड लीग में रोटेट करिएगा। स्मॉल लीग में मैं भी थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा क्योंकि पिच के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ आपको, स्मॉल लीग में उतना खास नहीं होगा, बट रोटेट करेगा क्योंकि ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करके देता है। हेड एंड ऑल्स अच्छा स्पिन बॉलर है, लेग स्पिन करता है, आप इसका रिसेंट फॉर्म भी देख सकते हो, बहुत बढ़िया है। Plus head to head record भी देखिए, वेन्यू रिकॉर्ड भी देख लीजिए, बहुत अच्छा खासा बॉलर है, वेस्ट इंडीज़ के लिए भी खेल चुका है, अभी रिसेंट मौका नहीं मिला लेकिन इससे पहले वेस्ट इंडीज़ के लिए भी खेल चुका है। नवीनुल हक रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है और मोस्ट ऑफ द टाइम ये विकेट लेके जाते हैं, कब लेना है मैं आपको ड्रीम इलेवन पे जाके बता दूंगा। जेडन जेम्स आप रिसेंट फॉर्म इसका देख लीजिए, उतना खास नहीं है, आप ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हैं। एन गॉर्डन इसका भी रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करें। देखिए गाइस, तो मैंने आपको एक एक प्लेयर का सबका स्टैट्स मैंने दिखा दिया। अभी हम लोग ड्रीम इलेवन पे जाएंगे और पूरा प्लेयर एनालिसिस करेंगे। तो गाइस देखिए विकेट कीपर सेक्शन में जैसे मैंने आपको तीन ऑप्शन है, तीन में से आपको दो प्लेयर जो most of the time mostly खेलने का चांस है, जॉनसन चार्ल्स और अमीर जंगू। तो जंगू आपके सोलह परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, जॉनसन चार्ल्स का परफॉर्म जो रिसेंट फॉर्म है उतना खास नहीं है, और जंगू का जो रिसेंट फॉर्म है बहुत बढ़िया है, इसलिए क्या है आपको जंगू के अपने टीम में पाँच पिक आपके लिए होगा, चाहे स्मॉल लीग ग्रैंड लीग आप मिनी एसएल जो भी आप खेलना चाहते हो उसमें आपके पाँच पिक होगा। आप इसको सोलह परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, जरूर ट्राई करिएगा। बाकी बैटिंग सेक्शन में आप देख सकते हैं नाइन्टी फोर परसेंट लोग लेके जा रहे हैं डुप्लेसी, लेकिन आपको क्या करना है, डुप्लेसी को ग्रैंड लीग में ड्रॉप करना है करना है। इवन आप अगर मिनी एसएल खेल रहे हैं या आप जी एसएल खेल रहे हैं तो आप जरूर इसको ड्रॉप करिएगा, ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। रिसेंट फॉर्म बहुत ही घटिया है। ब्रेंडन किंग आपके लिए अच्छा पिक होगा। सेन विलियमसन भी रिसेंट फॉर्म उसका बहुत बढ़िया है, इसीलिए आप अपने टीम में जरूर इसको, ये स्मॉल लीग में भी थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, बट ग्रैंड लीग में तो आपकी टीम में मस्ट पिक होगा। यह भी स्मॉल लीग में भी आपके लिए अच्छा खासा पाँच पिक हो सकता है। एलेक्स हेल्स, इसका भी रिकॉर्ड उतना खास नहीं है, इसीलिए आप ग्रैंड लीग में इसको रोटेट करेगा। स्मॉल लीग में आपके लिए अच्छा मतलब सेफ ऑप्शन रहेगा। मिनी एसएल में आप अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो मिनी एसएल में डुप्लेसी और हेल्स का दोनों को ही टॉप कर सकते हैं, ठीक है। बाकी कॉलिन मुनरो का बहुत बाकी कॉलिन मुनरो का देखिए सिलेक्शन बहुत कम है, बट आप इसको अपने टीम में तो पक्का आपके टीम में रखिएगा। इवन आप ग्रैंड लीग में तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी करिएगा, प्लस स्मॉल लीग में या मिनी एसएल में भी इसको कैप्टन वाइस कैप्टन करेगा। रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है। और दिस काटे के बारे में मैंने आपको बता दिया था कि रिसेंट फॉर्म मतलब रिसेंट फॉर्म इस बंदे का बहुत अच्छा है। रिसेंट अभी जो टी टेन हो रहा था, टी टेन में अच्छा परफॉर्म करके आ रहा है, बट अभी इसमें इस पर क्या रोल रहेगा उसके ऊपर डिपेंड रहेगा। अगर लाइनअप में आएगा तो उसके ऊपर डिपेंड रहेगा कि इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना, वो बाद में पता चलेगा, ठीक है गाइस। तो अभी ऑलराउंडर सेक्शन में सिकंदर रजा आपके टीम में मस्ट पिक होगा, plus small league mini SL जो भी आप खेलते हैं उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन। इमाद वसीम भी सेम कैटेगरी का स्मॉल लीग मिनी एसएल जो भी खेलेंगे उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन होगा। फेबी एलन और रॉस्टन चेस, रॉस्टन चेस आपके लिए पंच पिक होगा। जैसे आपको बोला था कि रिसेंट फॉर्म तो उतना खास नहीं देगा, बट इसका वेन्यू में रिकॉर्ड अच्छा, sorry head to head record अच्छा है, वेन्यू में उतना खास नहीं क्योंकि स्पिनर को उतना मदद नहीं मिला। फेबी एलन का कंडीशन सेम है रॉस्टन चेस जैसा। अब इस जो इन दोनों दोनों में से एक को ट्राई करिएगा या दोनों दोनों में से एक को ट्राई करिएगा तो आपके लिए बेहतर हो सकते हैं। रोम रेमन रेफर आपके टीम में मस्ट पिक होगा, चाहे फास्ट बॉल करे सेकंड बॉल करे, इवन इवन आप ग्रैंड लीग में इसको कैप्टन वाइस कैप्टन भी करिएगा। और इनमें से देखिए इनमें से जो अच्छा प्लेयर है जैसे एम फॉर्ड है और आर प्रीमेस, इनमें से अगर कोई लाइनअप में आएगा तो इन दोनों में दोनों अगर लाइनअप में है तो दोनों को ही ग्रैंड लीग में रोटेट करेगा। इवन मिनी एसएल भी, भी आप इसको रोटेट करिएगा तो आपको अच्छा खासा पॉइंट देके जा सकते हैं, ठीक है। अल्जीरा जोसेफ रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया है, खास करके फास्ट बॉल पे इसको अपने टीम में जरूर रखिएगा। सेकंड बॉल पे आप अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो सेकंड बॉल पे इसको छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं, लेकिन क्या है ना, ये अगर सोचिए मार भी खाएगा ना तब भी ये चार ओवर बॉल करके जाएगा। तो क्या है आपके टीम में मस्ट पिक होना चाहिए ऐसा प्लेयर जो चार ओवर बॉल करता है, क्योंकि वो तब क्या है एक दो विकेट लेके ही जाता है। तो इसीलिए आप जैसे सेकंड बॉल करें या फास्ट बॉल करें, ऐसा प्लेयर को आपको बैक करना चाहिए। मोहम्मद आमिर का हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, ग्राउंड रिकॉर्ड भी अच्छा है, बट रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा अच्छा नहीं है। तो इसीलिए जैसे मैंने बोला आपको, अगर किसी प्लेयर को अगर आपको ड्रॉप करना है या लेना है तो आपको रिसेंट फॉर्म को फॉलो करना है। तो मोहम्मद आमिर को क्या है, हेड टू हेड और ग्राउंड के हिसाब से आपको अपनी टीम में मस्ट पिक होगा। प्लस लेकिन अगर आपको ड्रॉप करने का मन करे तो रिसेंट फॉर्म देख के ही आप ड्रॉप करिएगा एक दो टीम में क्या, लेकिन स्मॉल लीग या आप जो अगर स्मॉल लीग या मिनी एसएल खेल रहे हैं तो उस पर आपके टीम में मस्ट पिक होगा। हर कोलू इतना खास पिक नहीं होगा क्योंकि देखिए बॉलर अच्छा है लेकिन रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, इसलिए आप उतना खास पिक नहीं होगा। प्लस ग्राउंड पे भी उतना स्पिनर को हेल्प नहीं है। नवीन उल हक आपके टीम में मस्ट पिक होगा, खास करके फास्ट बॉल पे तो आप इसको जरूर एक दो टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन भी करिएगा, ठीक है।
कैमरून ग्रीन जैसे मैंने बोला आपको पिच स्पिनर के लिए उतना खास नहीं है, बट क्या है ये बैटिंग से भी थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करके देता है, इसलिए आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करेगा। हेड एंड ऑल्स आपके लिए पाँच पिक होगा, नौ परसेंट लोग लेके जा रहे हैं कि राउंड रिकॉर्ड भी अच्छा है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, तो सब रिकॉर्ड अच्छा है, इसीलिए आपकी टीम में जरूर इसको लिए आपको ट्राई करेगा, आपके लिए पाँच पिक होगा और अच्छा बॉलर है, बैटिंग भी थोड़ा सा कर लेता है। सी सोले ये भी अच्छा प्लेयर है, जैसे मैंने आपको रिकॉर्ड के टाइम पर बोल दिया था, आप उसके हिसाब से इसको जरूर ट्राई करेगा, चाहे फर्स्ट बॉल करे सेकंड बॉल करे, आप इसको जरूर ट्राई कर सकते हैं। मे बी ये आईपीएल में भी आपको दिख सकता है, ठीक है, नेक्स्ट ईयर आईपीएल में। और इनमें से देखिए कोई भी प्लेयर अगर खेलेगा तो आप जरूर इसको अपने हिसाब से जो रिकॉर्ड मैंने दिखा है उसके हिसाब से आप ट्राई करिएगा। तो गाइज़ अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो फिर जो लाइक करिए हमारे वीडियो को, वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, और हमारा टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि जो भी इन्फॉर्मेशन होगा आपको टॉस के बाद हम लोग टेलीग्राम पे ही शेयर करेंगे। तो guys thank you for watching, अभी हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.